मैं आप लोगों के बीच पुनः मैं एक नए बिंदु के साथ में उपस्थित हूँ। आज का जो मेरा पॉइंट्स है वो है फैमिली मैनेजमेंट, कि हम अपने परिवार को एक सुंदर एक बंधन में, एक सुंदर बंधन में कैसे पिरो के रखना है हमें। तो पहले तो मैं सभी उन भाई बंधुओं से मैं कहना चाहता हूँ, उनके लिए विशेष खास कर हुए उनके लिए संदेश है जो शादी के बाद के पड़ाव में है, शादी के बाद के लोग। तो मैं उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि जो भी वैसे भाई बंधु हैं जिनकी शादी न हुई हो, वो पड़ाव कोई इतना हार्ड पड़ाव नहीं होता है, क्योंकि वो बहुत इजी पड़ाव माना जाता है, क्योंकि वो शादी के पहले तो हर बेटा बेटी के लिए जो है माँ बाप बहुत प्यारे होते हैं और उनको शायद हैंडल करना बहुत आसान सा भी होता है। लेकिन उन हर बेटा और बेटी के लिए शादी के बाद का जो पड़ाव होता है वो बहुत कठिन भरा दौर होता है। और हमारे शादी के बाद का जो पड़ाव हमारे जीवन में जिस तरह से पहाड़ों का कहर टूट रहा है, जिस तरह से हमारे परिवारों में विवाद उत्पन्न हो रहे हैं, यह देखने से दिल में बहुत दुख हो रहा है। और ये समस्याएँ कहाँ से उत्पन्न हो रही है, आज मैं इन्हीं बातों पे चर्चा करूँगा। तो मेरी पहली बात तो यह है कि शादी के बाद ना तो ना तो बेटी बदलती है, ना तो बेटा बदलता है, ना तो माँ बदलती है और ना तो पिता बदलते हैं। बदलता कोई नहीं है, लेकिन उनकी सोच में एक नई जागृति पैदा होती है असामंजस्य की, जो एक बहुत बड़ा विकराल रूप धारण कर ले रहा है। और वह असामंजस्य है क्या?
शादी से पहले वही बेटी, वही बहू उस माँ के लिए बेटी थी। शादी के बाद वही बेटी एक बहू बन जा रही है। सिर्फ सोचने का नजरिया अलग। वही बेटी जब शादी नहीं होती तो बेटी की नजर से सोचती थी माँ को, शादी के बाद वो सास की नजर से सोचती है। ये बहुत जटिल समस्या है। आज मैं जिन समस्याओं पे बात करने जा रहा हूं, आज मैं आप लोगों को पूर्ण विश्वास के साथ कह रहा हूं, बिखरते हुए परिवार भी एकजुट हो जाएंगे यदि आपने मेरी इन बातों को आप लोगों ने समझा तो। असामंजस्य किस बात की है? तो असामंजस्य इस बात की है, ना तो बहू अपने बेटी का दायित्व निभा रही है और ना सास अपने माँ का दायित्व निभा रही है। यही सबसे बड़ा असामंजस्य है। माँ बेटी को समझने के लिए तैयार नहीं है, बेटी माँ को समझने के लिए तैयार नहीं है। ये कमी आई कहाँ से? हमारे इस अखंड भारत, सर्वस्व भारत, अनेक भाषाएं अनेक धर्मों के बावजूद इतनी भिन्नताओं के बाद इतना क्लेश पैदा हुआ कैसे? ज्ञान होने के बाद भी अज्ञानता का प्रतीक ऐसा क्यों हो रहा है? तो बस मैं अपने उस माँ, अपने उस बेटी से मैं निवेदन करना चाहता हूं कि माँ बेटी को समझे और बेटी माँ को समझे और अपने दायित्वों को समझते हुए अपने परिवार को एक जन्नत की, एक जन्नत सा परिवार बनाने, बनाए। पिता पुत्र को समझे, पुत्र जो है पिता को समझे, छोटी छोटी बातों पे जो असामंजस्य पैदा हो जा रहा है, ये क्या दिखाता है, क्या दर्शाता है? बहुत बड़ी अज्ञानता को दर्शाता है, बहुत बड़ी अज्ञानता। मैं चाहता हूं अपने आप सोच को बड़ा रखिए। यदि आप बड़ी से बड़ी समस्याओं को, बड़ी से बड़ी समस्याओं को भी यदि आप तुच्छ मानेंगे तो तुच्छ बन जाएगा, और छोटी से छोटी समस्याओं को भी आप बड़ा मानेंगे तो बहुत बड़ा विकराल रूप धारण कर लेगा। मैं आप सब लोगों से मैं निवेदन करना चाहता हूं, माँ के अंदर भी वही प्यार है, बेटी के अंदर भी वही प्यार है, पिता के अंदर भी वही प्यार है, बेटा के अंदर भी वही प्यार है। प्यार किसी के अंदर कम नहीं है, प्यार किसी के अंदर कम नहीं है, बस एक दूसरे को समझने की समझ की कमी है। एक दूसरे को समझने के समझने के लिए समझ की कमी है और किसी बात की कमी नहीं है। बस मैं चाहता हूं कि जिस दायित्व को आप शादी से पहले निर्वहन कर रहे थे, जो प्यार माँ बेटी के साथ था, जो प्यार पिता पुत्र के साथ था, वह प्यार जन्म से लेके मृत्यु तक ये बरकरार बना रहे। इसके लिए सभी सदस्यों को अपने अपने दायित्वों को ईमानदारी पूर्वक निर्वहन करना होगा। यदि किसी से कोई भूल चूक हो जाता है, यदि किसी से कोई भूल चूक हो जाता है तो अपना कदम आगे बढ़ाते हुए क्षमा क्षमा प्रार्थी स्वीकार करें। कभी बेटी अपने कदम को बढ़ाए, कभी माँ अपने कदम को पढ़ाए बढ़ाए, परिवार में कभी असामंजस्य पैदा नहीं होगा। विवादों को कभी अलग अलग न सुलझाएं। कोई विवाद होता है, विवाद छोटी हो या बड़ी हो, परिवार के सारे सदस्य एक जगह बैठ जाएं, परिवार के सारे सदस्य एक जगह बैठ जाएं और उस समस्या को मिल बांट कर उसको दूर करने की कोशिश करें। दुनिया का ऐसा कौन सा समस्या है जिसका समाधान नहीं है? हम समस्याओं को समाधान देना ही नहीं चाहते, हम समस्याओं में और उलझना चाहते हैं, हम समस्याओं में और उलझ रहे हैं। समस्या क्या है? समस्या कुछ नहीं है। समस्या तो हमारे दिमाग का एक कीड़ा है, जिसने जिसने उसको फेंक दिया समस्या खत्म हो गया, जिसने नहीं फेंका समस्या उसके साथ बनी पड़ी है। मैं अच्छे अच्छे लोगों के पास देख रहा हूं, अच्छे अच्छे परिवार, सुखी संपन्न परिवार, गरीब से लेके अमीर तक, सारे परिवार के अंदर छोटी छोटी बातों को लेकर क्लेश, छोटी छोटी बातों को लेकर तकझक, छोटी छोटी बातों को लेकर गाली गलौज। हमारे संस्कार पहले नहीं था, लेकिन ऐसा बनते जा रहा। उसका जिम्मेदार कौन है? हम सब लोग हैं। हम किसी एक की बात कर नहीं कर रहे। इस जिम्मेदारी को सभी लोगों को लेना होगा। कोई से अछूता नहीं है, कोई अपने आप को अच्छा नहीं कर सकता। बेटा अपने आप को सर्वश्रेष्ठ नहीं कर सकता, माँ अपने आप को सर्वश्रेष्ठ नहीं कर सकती, बेटी अपने आप को सर्वश्रेष्ठ नहीं कर सकती, पिता अपने आप को सर्वश्रेष्ठ नहीं कर सकता। सभी लोगों को मिलकर अपने दायित्वों को निर्वहन करना होगा और एक दूसरे की भावनाओं को समझना होगा। आज मैं देख रहा हूं, मां अपनी बेटी को खूब मानती है, बहुत प्यार करती है, बेटी अपनी मां को बहुत प्यार करती है, और वही बेटी जब एक दूसरे मां की जब बहू बनती है तो मां का रिश्ता ही खत्म। वही मां जब वो किसी दूसरे बेटी की सास बनती है तो मां का ममता ही खत्म। ये बहुत बड़ा असामंजस्य है। इस खाई को मिटाना होगा। मां को मां की नजर से देखना होगा, पिता को पिता की नजर से देखना होगा, बहन को बहन की नजर से देखना होगा, भाई को भाई की नजर से देखना होगा। तब हमारे अंदर प्यार का सामंजस्य पैदा स्थापित होगा। परिवार को आगे बढ़ाने के लिए, आगे ले जाने के लिए, उच्च दर्जा प्राप्त करने के लिए गमों को मिल बांट के सहना होगा, गमों को मिल बांट के बांटना होगा।
छोटी छोटी परेशानियों पर यूं उलझते रहेंगे, बड़ी परेशानी आने पे क्या होगा। मैं आप सब लोगों से निवेदन करना चाहता हूँ, मैं जितने भी भाई बंधु हैं, जितने भी माता पिता हैं, एक दूसरे के परिवार, अपने परिवार के अपने सारे सदस्यों पे ट्रस्ट रखें, भरोसा रखें, आपका परिवार बहुत सुखमय परिवार बनेगा। मैं इन्हीं बातों के साथ मैं आप सब लोगों से सब निवेदन करता हूं कि हमारे परिवार में जो ये छोटी छोटी जो क्लेश हैं उसको हम एक जगह बैठकर मिल बांट कर उसे उन छोटी छोटी समस्याओं को ख़त्म करें। इन्हीं बातों के साथ मेरा यह संदेश आप लोगों को यदि अच्छा लगा हो तो मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं कि उन सभी भाई बंधुओं के पास, उन सभी माता पिताओं के पास इस संदेश को भेजने की कृपा प्रदान करें। मैं आप सब लोगों का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं।